हेलो प्रेंट्स, मोस्ट रोस का फ्लावरिक सीजन स्टार्ट हो चुका है और आप सब के पोचलुका में भी अब ऐसे सुन्दर सुन्दर कलरफूल फ्लार्स आने लगे होंगे लेकिन अगर आपके किसी पोचलुका की लीव्स ऐसी थोड़ी मुडी हुई या कर्ल्स ही हैं और उन पर ऐसे वाइट कलर के पैचिस भी हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत यूजफुल रहेगी क्योंकि आज इस वीडियो में मैं आपको मौस्रोस की इसी प्रॉब्रम के रीजन्स और उनके सॉलुशन्स भी बताऊंगी तो इसके मेंली दो रीजन होते हैं पहला रीजन है पैस्ट अटेक ये देखिए जब ऐसे मिली बग्स या कोई और इंसेक्ट मौस्रोस पर अटेक करता है तो इसकी कंडिशन ऐसी खराब होने लगती है और अगर आप टाइमली इसे ट्रीट नहीं करेंगे तो ये मर तो इसे ट्रीट करने के लिए आपको इस पर कोई इंसेक्टिसाइड स्प्रे करना होगा आप घर पर ही बहुत बनाने और यूज करने का मैथड मैंने पहले शेयर की हूई एक वीडियो में डिटेल में बताया हुआ है तो अगर आप वो वीडियो देखना चाहें तो इसका का alkaline होना मोस्रोस को प्रोपर ग्रोथ की लिए slightly acidic या neutral soil चाहिए होती है तो अगर इसकी soil alkaline हो जाती है तो ये ऐसे खराब होने लगता है अब इसे treat करने के लिए सबसे पहले आपको इसकी soil test करनी होगी soil आप pH meter से test कर सकते हैं और अगर आपके पास pH meter नहीं है तो आप वो वीडियो देख सकते हैं जिसमें मैंने घर पर ही available चीजों से soil की pH टेस्ट करने का method बताया हुआ है और उस वीडियो का link भी description box में है अब अगर test करने पर इसकी soil alkaline आती है तो आपको उसे neutral बनाना होगा आप घर पर available चीजों से ही बहुत ही easily soil की pH अज़स्ट कर सकते हैं और इसका method भी मैंने पहले एक वीडियो में बताया हुआ है और उस वीडियो का link भी आपको description box में मिल जाएगा तो इस तरह आप अपने most rose को easily revive कर सकते हैं तो friends अगर आपको ये वीडियो useful लगी तो please like करें, share करें और मेरे चैनल को subscribe करें Thank you and happy gardening